Hello students, so today we are talking about Mimamsa 2022। बहुत सारे बच्चों की एक क्वेरी आ रही थी कि भैया Mimamsa क्या होता है, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है, इसके रिगार्डिंग कोई भी यूट्यूब वगैरह पे इंफॉर्मेशन अवेलेबल थी नहीं। So I decided creating a video regarding this. So students, इसके बारे में आज अपन कुछ डिस्कस कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं कि ये क्या चीज़ है Mimamsa. सो, Mimamsa एक क्विज टेस्ट है। सो इसका नाम जो है ये Mimamsa जो है IISER Pune के जो स्टूडेंट्स हैं वो कंडक्ट करते हैं। इसके लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये मैं बता दूं सभी को कि जो बच्चे एटलीस्ट थर्ड ईयर तक, टिल थर्ड ईयर तक अभी पढ़ रहे हैं या थर्ड ईयर में हो या थर्ड ईयर से कम है, मतलब फोर्थ ईयर में जो स्टूडेंट्स नहीं है ना, तो वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं Mimamsa के लिए। Mimamsa में कौन अप्लाई कर सकता है? आई आई टीज, एन आई टीज ही अप्लाई कर सकते हैं या भैया सारे कर सकते हैं या सिर्फ IISER के लिए। जो है Mimamsa जो है ऑल ओवर टोटल India के जितने इंस्टीट्यूट हैं, टोटली जितने कॉलेजेज हैं वो सभी के सभी अप्लाई कर सकते हैं। जो बच्चे, जो स्टूडेंट यूजी कोर्स में पढ़ रहे हो, just like BA, BSc, BCom, BTech and other BEE, just like जो भी बच्चे अभी at least first year, second year और थर्ड ईयर तक, यानी कि जो बच्चे या तो थर्ड ईयर में पढ़ रहे हो या फर्स्ट ईयर में या सेकेंड ईयर में, फोर्थ ईयर वाले बच्चे एलिजिबल नहीं हैं। और इसके बारे में अपन कुछ डिस्कस कर लेते हैं। यार ये Mimamsa की वेबसाइट है जिसका वीडियो का जो है वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके ऊपर आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो। अब इसके लिए भी कुछ शर्तें हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो टीम रजिस्ट्रेशन। ओके, जैसे आप टीम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हो तो पहले आपको अपनी कॉलेज की डिटेल डालनी है, देन आपको कॉलेज का एड्रेस डालना है और कॉलेज का जो है स्टेट डालना है कि आप कौन से स्टेट के अंदर आपका कॉलेज है। ओके, देन आप, आप उसका डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हो, ठीक है। सो, इसकी जो फर्स्ट कंडीशन ये है कि आप एटलीस्ट या तो तीन मेंबर हो सकते हैं आपकी टीम के अंदर या चार मेंबर हो सकते हैं। बस ये ये इसकी पहली कंडीशन है कि आपका जो है या तो तीन मेंबर हो सकते हो आप एक टीम में या चार मेंबर हो सकते हो। अब दूसरी कंडीशन क्या है भैया? दूसरी कंडीशन ये है कि आपके जो या तीन मेंबर हो या चार मेंबर हो, एक ही कॉलेज के होने चाहिए। ओके ओके स्टूडेंट्स, तो आप इस पे जो है अपने आप को रजिस्टर कर दीजिए। आपकी जितनी भी टीम है इसकी यह रिक्वायरमेंट है कि आप एक ही कॉलेज के होने चाहिए, जस्ट लाइक आपकी या क्लास या फिर आपके सीनियर जूनियर जो भी हो, आपकी कॉलेज एक ही होनी चाहिए, डिफरेंट नहीं होनी चाहिए। ओके, सो ये तो हो गया रजिस्ट्रेशन का, सिंपल आपका रजिस्ट्रेशन तो हो ही गया अभी। ओके, सो आगे बढ़ते हैं अपन।
So students, this is a winner in the last ten years. पिछले दस सालों में ये ये लोग जो है इस जो टेस्ट के अंदर विनर रहे हैं। एटलीस्ट आप देख सकते हो 2009 में ये यूनिवर्सिटी थी। Then at least I I S C Bangalore जो है इसमें मतलब इंटेलिजेंट होते हैं वहाँ के बच्चे। तो और एक बार आईआईटी बॉम्बे ऑलमोस्ट सारे आईआईएससी के ही इसके अंदर मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन पर आए हैं। IISER से एक भी बच्चा एक भी बार नहीं आया। सो IISER वाले थोड़ा पढ़ाई लिखाई किया करो, I S Y S बनो और IISER वाले पढ़ाई करो जितने भी बच्चे हो। और आईआईएससी वाले जितने भी बच्चे हैं, ओके, सो आप लोगों ने देख लिया कंडीशन। आईआईटी वाले यार बहुत अच्छा कर रहे हैं, आईआईएससी बेंगलोर वाले तो फोड़ रहे हैं बहुत ही ज़्यादा। तो जितने भी IISER वाले बच्चे हैं वो भी ट्राई करने की कोशिश करें। ओके, अब अपन आगे चलते हैं कि जो मेंस है, प्रीलिम्स है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब जो ये स्टूडेंट जो ये एग्जाम है ये दो स्टेज के अंदर कंडक्ट होती है। फर्स्ट होती है प्रीलिम्स, देन जो सेकंड जो होती है ये जस्ट, तो इसके अंदर आपको क्या होता है, आपकी जो भी टीम होती है आपको ऑनलाइन जो है टेस्ट देना होता है। टू स्टेज के अंदर होती है, प्रीलिम्स और मेंस होती है। सो अगर आप एटलीस्ट चार से चार टीम बाद में जो है कंसिडर की जाती है, अगर आप उसके अंदर अच्छे मार्क्स लाते हो, आपकी अच्छ-, अगर अच्छी पोजीशन आती है तो आपको जो है मेंस एग्जाम के लिए डिसाइड किया जाएगा, आपको बताया जाएगा कि you are selected for this. ये जो सारा प्रोग्राम होगा ये ईमेल के जरिए ही होगा, आपको जिसके रिगार्डिंग ईमेल पे नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाएगा। सो जो है प्रीलिम्स और मेंस के जस्ट लाइक इस प्रकार से होगा। सो जो जितने भी बच्चे हैं आपको जो है फ्री मतलब सारा सब कुछ जित जो भी बच्चे मेंस के लिए सेलेक्ट होगी जितने भी टीम में, उनका जो सारा भी जस्ट लाइक जाने का खर्चा है, आपको जस्ट खाना है, सब कुछ ऑल टोटल सब कुछ फ्री है। इसका जो Mimamsa उठाएगा सारा जो भी इसका होता है बजट वगैरह, सो इसके अंदर स्टूडेंट्स को कुछ भी नहीं देना होता। और इसका जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो भी जीरो है, कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा रजिस्ट्रेशन का। और जो ये Mimamsa है ये जो है एटलीस्ट बाय डॉक्टर जैसे ये टीचर ने, बायोलॉजी के स्टाफ टीचर ने स्टार्ट किया था। ओके स्टूडेंट्स, और जो इसके अंदर प्राइजेज भी है फर्स्ट विनर को जस्ट लाइक ये यहाँ पे प्राइजेस दे रखे हैं आप, ठीक है, आप प्राइजेस देख सकते हैं, अच्छे प्राइजेज है वैसे। ओके, और जस्ट आप देख सकते हो जस्ट विनर्स यहाँ पे दे रखे हैं, आईआईटी दिल्ली है, आईआईटी मद्रास है, आईआईटी बॉम्बे है। ओके, अब इसके अपन रूल्स बारे वगैरह के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि इसके रूल्स वगैरह क्या हैं। ठीक है, जितने भी बच्चे हैं पहले इसके रूल्स वगैरह जरूर चेक कर लें। वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। जो है टीम के अंदर एटलीस्ट तीन से चार मेंबर होने चाहिए और that competition would held two stage, एक प्रीलिम्स होगा एक मेंस होगा। Prelims will be held on twenty February, right. और जो है ये वेरी इंपॉर्टेंट चौबीस क्वेश्चन होंगे आपके प्रीलिम्स के अंदर। आपको जो है 150 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, और जो भी क्वेश्चन होंगे वो आपके अंडर ग्रेजुएट कोर्सेस है वहाँ के नहीं होंगे। आपके जितने भी हायर एजुकेशन आपने जहाँ से स्कूल की थी, tenth class, eleventh class, twelfth class, उस स्टेज के आपके पास क्वेश्चन आएँगे। और जितने भी बच्चे मेंस के लिए सेलेक्ट किए जाएँगे, top four team from prelims qualify Mimamsa would be would at two से थ्री डे लॉन्ग। ठीक है, दो से तीन दिन तक आपको वहाँ पे रखा जाएगा, आप वहाँ पे रह सकते हैं IISER Pune कैंपस के अंदर। Competition consisting of various round held at IISER Pune campus. और ये मतलब अभी कोविड की सिचुएशन है तो आप टेंटेटिवली मान सकते हो कि एटलीस्ट शेड्यूल्ड है ये अप्रैल अठारह अप्रैल 2022 आप मान सकते हो इस साल के लिए। अब रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना है, आपके लिए कोई भी फीस नहीं है और ते, तेरह फरवरी तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तेरह February is the last date और ट्वेंटी फरवरी को आपका जो है फर्स्ट जो प्रीलिम्स का एग्जाम है ऑनलाइन ही होगा। आपकी टीम में तीन से चार स्टूडेंट्स हो सकते हैं। ओके, और जस्ट जितने भी स्टूडेंट हैं वो एक ही कॉलेज से बिलोंग करने चाहिए, ये भी इनकी गाइडलाइन है एक। और आपको अपना ईमेल आईडी सही देना है, सारा का सारा जितना भी कम्युनिकेशन होगा आपका ईमेल से ही होगा। और जस्ट ये प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन है, आप देख सकते हो। और अगर आपको कोई भी अगर क्वेरी हो तो आप Mimamsa at the rate S S C dot IISER Pune dot A C पर मेल कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यार अपन कुछ क्वेश्चन वगैरह के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, कैसे आप पढ़ सकते हो इस एग्जाम को। ठीक है, सो, आपको वेबसाइट पे ये कुछ गैलरी के अंदर फोटोज मिल जाएँगे। और यार आपको जो है आपकी कॉलेज को कोड दिया जाएगा स्पेशली आपके टीम के हिसाब से, जैसे college code A, college code B, college code C, इस प्रकार से कॉलेज कोड वगैरह डिसाइड किया जाएगा। और आ, सबसे अच्छी बात यह है कि जो बच्चे पहले पढ़ाई के अंदर बहुत अच्छे थे, अभी ग्रेजुएशन में भी कुछ अंडर ग्रेजुएट कोर्स में कुछ अभी बहुत कम पढ़ा हो तो कोई इश्यू नहीं है। आपका जितना भी कोर्स आएगा एटलीस्ट आईआईटी जेई वाला ही आता है हमेशा सो ओके तो जितने भी बायोलॉजी के बच्चे हैं वो भी दे सकते हैं, मैथमेटिक्स नहीं आएगा उनके, और जितने मैथमेटिक्स वाले बच्चे हैं उनके बायोलॉजी नहीं आएगा, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट आएगा। तो जस्ट आप मस्ट अप्लाई, मैं तो रिकमेंडेड करूंगा जितने बच्चे हैं जितनी कॉलेजों से हैं अपने अच्छे अच्छे टीममेट्स को सेलेक्ट करें अपनी कॉलेज से और ज़रूर अप्लाई करें। You can must apply now Mimamsa 2022। जितने भी आईआईटी के बच्चे हो, एनआईटी के हो, जीएफटीआई के हो, थर्ड टायर कॉलेज से हो, प्राइवेट से हो, गवर्नमेंट से हो, डोंट मैटर, और जस्ट मस्ट जरूर अप्लाई करें। ये जरूरी नहीं है कि आईआईएससी बेंगलोर वाले ही मेडल लेके आए, तुम भी ला सकते हो, प्राइवेट वाले भी ला सकते हो, ठीक है स्टूडेंट।